Hello my dear student, कैसे हो आप लोग और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी। आज हम इस वीडियो में 2024 अर्थशास्त्र का वायरल पेपर लेकर आए हैं, जो कि 2024 में ये पेपर ऐसे ही दिया हुआ था और ये पेपर मैं पूरा आप लोगों को सॉल्यूशन के साथ में बताने वाला हूँ। ठीक है, पूरा मैं पेपर हल करके बताऊंगा और ये बताऊंगा कि किस तरह से आपका 2024 में पेपर आया था और आपके लिए इस बार 2025 के लिए कैसे इंपॉर्टेंट हो सकता है, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो जितने भी स्टूडेंट इस बार 2025 में economics का पेपर देने वाले हैं, आज के इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि economics का पेपर कैसे पूछा जाता है, इसमें क्वेश्चंस कैसे होते हैं, हार्ड होते हैं, नॉर्मल होते हैं। ठीक है, सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ये पेपर जो है, ये वीडियो देख लेते हैं, ये पेपर आप सॉल्व कर देते हैं तो आपका 30 से 40 नंबर आपका ईजिली कंफर्म हो जाएगा economics में, खासकर ये वीडियो देखने के बाद में। तो कंप्लीट वीडियो देखिएगा, पूरा मैं इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूं। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट, पेपर कोड देख सकते हैं 329 FH 136 ये कोड है। 2024 अर्थशास्त्र क्लास 12 का पेपर है। पूर्णांक 100 नंबर का है, यहाँ पर देख सकते हैं। समय 3 घंटा 15 मिनट, जो कि हर एक सब्जेक्ट के लिए यही समय निर्धारित है। नोट में दिया है कि प्रारंभ में ये पेपर पढ़ने के लिए निर्धारित है। और देखिए, निर्देश में हर एक मॉडल पेपर में देता हूँ, जो मेरा न्यू पैटर्न का मॉडल पेपर है उसमें भी मैंने निर्देश आप लोगों को बताया है। निर्देश आप लोग सभी पढ़िएगा, ठीक है। इसी के हिसाब से आपको बोर्ड एग्जाम में प्रश्नों का उत्तर देना होता है। देखिए, प्रश्न संख्या 1 से 10 तक बहुविकल्पीय है, जिनका केवल सही उत्तर अपने उत्तर पुस्तिका में लिखना है। प्रश्न संख्या 11 से 18 तक अति लघु उत्तरीय है, जिनका उत्तर प्रत्येक यानी 50 शब्दों में देना है। फिर 19 से 24 तक लघु उत्तरीय है, जिनका उत्तर प्रत्येक लगभग 150 शब्दों में लिखना है। प्रश्न संख्या 25 से 27 तक विस्तृत उत्तरीय है, जिनका प्रत्येक उत्तर लगभग 300 शब्दों में लिखना है। यानी ये बताया गया कितना नंबर आपको दिया जाएगा, आगे आप देख सकते हैं। ठीक है, कितने शब्दों में कौन से क्वेश्चन का आंसर देना है, इसमें आप देख सकते हैं बाकायदा। उसके बाद में देखिए, यहाँ पर ये इंग्लिश मीडियम के लिए भी है। अब यहाँ से देखिए हमारा बहुविकल्पीय प्रश्न स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए 10 बहुविकल्पीय प्रश्न आपके होते हैं economics में। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, ये देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि यदि कुल उपयोगिता अधिकतम हो तो सीमांत उपयोगिता होगी। जो कुल उपयोगिता है ये अधिकतम होगी तो जो सीमांत उपयोगिता वो क्या होगी, वो शून्य हो जाएगी। यानी पहले क्वेश्चन का सा राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दूसरा नंबर, यहाँ पर पूछा क्या गया है, ये देखिए मांग की कीमत लोच का क्या अभिप्राय है। जो मांग की कीमत है लोच का अभिप्राय क्या है ये बताना है। ऑप्शंस आपके सम्मुख चार हैं, कीमत में परिवर्तन के कारण मांग में परिवर्तन, मांग में परिवर्तन या वास्तविक आय में परिवर्तन या कीमत में परिवर्तन। तो भैया दूसरे का राइट आंसर आपका आ हो जाएगा, कीमत में परिवर्तन के कारण मांग में परिवर्तन होगा। अगला क्वेश्चन देखिए 3 नंबर क्वेश्चन जो दिया हुआ है इसका आंसर आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। उपभोक्ता की संस्थिति हेतु सही शर्त क्या है? ठीक है, इसका आंसर मैंने बुक में देखा तो मुझे मिला नहीं, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा यदि इसका आंसर पता है तो। ठीक है, तो 3 नंबर क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं। ऐसे ही आपके इस बार के बोर्ड एग्जाम में भी economics में क्वेश्चंस आएंगे तो तैयार कर कर आपको जाना है। 4 नंबर क्वेश्चन देखिए, उत्पादन फलन, जो ये डॉट डॉट दिया हुआ इसी में हमारा राइट आंसर आएगा। उत्पादन फलन के मध्य संबंध को व्यक्त करता है, क्या व्यक्त करता है भैया? इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा आ हो जाएगा, यानी लागत एवं लाभ को व्यक्त करता है। तो अब देखिए इसका राइट आंसर कैसे इसमें बैठता है कि उत्पादन फलन लागत एवं लाभ के मध्य संबंध को व्यक्त करता है। देख सकते हैं कितना सटीक क्वेश्चन का आंसर हुआ है। अगला है 5 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए, मांग का संकुचन होता है जब, भैया मांग का संकुचन क्या होता है जब होता है, तो देखिए ये चारों विकल्प में हमें इसका आंसर देना है। तो फिलहाल जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका सा वाला हो जाएगा, यानी ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए उपभोक्ताओं की संख्या कम हो जाती है, मांग का संकुचन होता है तो उपभोक्ताओं की संख्या जो होते हैं वो क्या होती है, कम हो जाती है। तो ये हो गया। अब उसके बाद में देखिए अगला, यहाँ पर देखिए अगला क्या दिया हुआ 6 नंबर क्वेश्चन कि राष्ट्रीय आय की गणना 3 विधियां क्या हैं। जो राष्ट्रीय आय की गणना की 3 विधियां हैं वो कौन कौन सी हैं ये बताना है हमारे। तो भैया 6 नंबर का आ वाला राइट आंसर हो जाएगा, उत्पादन, व्यय तथा आय विधि, ये राष्ट्रीय आय गणना की 3 विधियां हैं, यानी आ वाला सही विकल्प हो जाएगा। 7 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, भारत के बैंकिंग और मौद्रिक संरचना को कौन सा बैंक नियंत्रित करता है। भारत के जो बैंकिंग और मौद्रिक संरचना है इसको कौन सा बैंक नियंत्रित करता है ये आप लोगों को बताना है। तो इनमें से भैया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हो जाएगा जो कि राइट आंसर हो जाएगा, जो कि भारत के बैंकों को यही भैया सभी बैंकों को यही क्या है एक प्रकार से नियंत्रण करता है। तो 7 नंबर का बा वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। एक एक नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं सभी इंपॉर्टेंट वीडियो अपने चैनल पर economics से रिलेटेड अपलोड कर चुका हूँ, चाहे बहुविकल्पीय का हो या निश्चित उत्तर या आपका लघु उत्तरीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय या दीर्घ उत्तरीय। और इम्पॉर्टेंट टॉपिक भी मैंने बताया है economics का कि इस बार के बोर्ड एग्जाम में कौन कौन से टॉपिक आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो वो टॉपिक भी वीडियो जरूर देख सकते हैं, चैनल पर मिल जाएगा।
8 नंबर देखिए क्या पूछा गया क्वेश्चन कि जब सरकार, देखिए क्या है कि जब सरकार अपनी राजस्व आय से अधिक खर्चा करती है तब इस अधिक्य को क्या कहते हैं? अधिक्य को क्या कहते हैं? तो भैया वो क्या कहते हैं, इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बजटीय घाटा। ठीक है, तो इनमें से सा वाला हो जाएगा जो कि राइट आंसर हो जाएगा बजट घाटा, और एक और आ जाएगा आपका राजस्व घाटा। तो दोनों में से आप लोग कंफर्म बताइएगा, क्योंकि गूगल पर अलग दे रहा है, बुक में अलग दे रहा है, तो कंफर्म आंसर कमेंट में बताइए। 9 नंबर क्वेश्चन है, यदि उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति का मान 0, यहाँ पर देखिए 0.75 हो तो निवेश गुणक का मान होगा वो कितना होगा? वो आपका हो जाएगा 4, यानी आ वाला राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 10 नंबर, देश के भुगतान संतुलन के घाटे को ठीक करने के लिए आवश्यकता है वो क्या है? इन सभी से, यानी अपने निर्यातों में वृद्धि, अपने आयातों में कमी और अपनी मुद्रा का अवमूल्यन, यानी 10 नंबर का आपका राइट आंसर ये तीनों हो जाएंगे। ठीक है, तो ये हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न थे जो कि 10 बहुविकल्पीय प्रश्न थे, तैयार कर लीजिएगा। और मैंने ज़्यादा से ज़्यादा अपने चैनल पर 2025 बोर्ड एग्जाम के लिए बहुविकल्पीय प्रश्नों को भेज दिया है, जाकर आप देख लीजिएगा वीडियो। अब चलिए देख लेते हैं जो कि अगला क्वेश्चन है अति लघु उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, टोटल 8 क्वेश्चंस आपके इकोनॉमिक्स में पूछे जाते हैं और प्रत्येक प्रश्न आपका 3 नंबर का होता है इकोनॉमिक्स का, very short answer type question. ठीक है, तो इसका आंसर देखिए 11 नंबर में कि व्यष्टि अर्थशास्त्र से आप क्या समझते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि व्यष्टि अर्थशास्त्र से क्या समझते हैं, इसके बारे में बताना है। तो स्टूडेंट मैं आप लोगों को बता दूं, जितना भी इस वीडियो में जितना भी क्वेश्चंस मिलेगा इसका आंसर मैंने अपने चैनल के वीडियोज में बता दिया है और इसी साल 2025 में बताया हुआ है। तो आपको करना क्या है, सिंपल सा एक एक क्वेश्चंस को सर्च कर लेना है, नहीं तो इसका आंसर बुक में या क्वेश्चन बैंक में मिल जाएगा बाकायदा। लेकिन मैं व्यष्टि अर्थशास्त्र का थोड़ा परिभाषा बताना चाहूँगा। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछे जाएंगे कि व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र में अंतर बताइए। तो फिलहाल आप व्यष्टि अर्थशास्त्र का परिभाषा देखिए कि जब आर्थिक समस्याओं अथवा आर्थिक मुद्दों का अध्ययन व्यक्तिगत उपभोक्ता या व्यक्तिगत उत्पादक जैसी छोटी आर्थिक इकाइयों के ध्यान में रखकर किया जाता है तब हमारा अभिप्राय व्यष्टि अर्थशास्त्र से होता है। ठीक है, ये छोटा सा इसका उदाहरण है या परिभाषा कह लीजिए। ठीक है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिएगा, चैप्टर जो 1 है उसी से लिया गया है। दूसरा है 12 नंबर, देखिए 12 नंबर क्या है, आदर्शक अर्थशास्त्र क्या है, इसके बारे में आप लोगों को बताना है। 3 नंबर का क्वेश्चन है। ठीक है, इसके बारे में इसका आंसर आपको लोगों को दे देना है। 13 नंबर क्वेश्चन है कि हासमान उपयोगिता नियम क्या है, हासमान जो उपयोगिता है इसका नियम क्या है, इसके बारे में आप लोगों को इसका आंसर देना है। ठीक है, जब आप इसका आंसर दे देंगे तब आपको पूरा नंबर दे दिया जाएगा। हासमान, सीमांत उपयोगिता, ठीक है, इस तरह से आपके क्वेश्चंस बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो इसको भी आप लोग ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उपभोक्ता व्यवहार के सिद्धांत में शायद ये क्वेश्चन मिल जाए, ह्रासमान उपयोगिता के नियम वाला, ठीक है, तो ये तैयार कर लीजिएगा। इसमें बताए गए जितने भी क्वेश्चन है इसका मैंने आंसर बता दिया है, फिलहाल मैं पेपर को बता रहा हूँ आपको। अगला देखिए 14 नंबर क्वेश्चन, इंग्लिश मीडियम के जो छात्र हैं वो इंग्लिश मीडियम वाला भी भैया कर सकते हैं। 14 नंबर क्वेश्चन है कि बाजार मांग वक्र क्या है। तो बाजार मांग वक्र क्या है इसके बारे में भी आंसर मैंने आपको बता दिया है कि बाजार मांग वक्र होता क्या है बेसिकली, ठीक है, इसका अर्थ क्या है, ठीक है, मांग का अर्थ बाजार मांग वक्र, बजट रेखा क्या है, मांग वक्र किसे कहते हैं, ठीक है, सामान्य वस्तु मांग का नियम। तो बाजार मांग किसे कहते हैं इसके बारे में मैं थोड़ा आपको परिभाषा दे दूं कि बाजार में किसी वस्तु के सभी क्रेताओं द्वारा की गई कुल मांग को बाजार मांग कहते हैं। किसी वस्तु के लिए बाजार मांग व्यक्ति विशेष की मांग वक्रों से प्राप्त की जाती है, तो ये बाजार मांग हो गया। 15 नंबर क्वेश्चन है कि साधन लागत पर राष्ट्रीय आय को परिभाषित कीजिए। जो साधन लागत है इसको राष्ट्रीय आय को परिभाषित करना है आप लोगों को 15 नंबर क्वेश्चन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 16 नंबर कि राजस्व घाटा से आप क्या समझते हैं, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना है। 17 नंबर क्वेश्चन है अनैच्छिक बेरोजगारी किसे कहते हैं, ठीक है, इसका भी आंसर मैंने ऑलरेडी इस चैनल पर दे रखा है, आप अति लघु उत्तरीय वाला सेक्शन जरूर खोलेंगे तो उसमें आंसर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है आखिरी 18 नंबर, सरकारी बजट क्या है, ठीक है, इसके बारे में भी मैंने आंसर बता दिया कि सरकारी बजट होता क्या है, सरकार किस तरह से बजट को पेश करती है, बजट किस वर्ष महीने में यानी हर वर्ष एक साल में आता है, यानी एक प्रकार से 1 अप्रैल से शुरू होकर 31 मार्च तक बजट रहता है, ठीक है। तो बैकग्राउंड में आपको काफ़ी सारी आवाज़ें सुनाई दे रही होगी, जानवरों की हैं, ठीक है, तो उसको प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। अब चलिए देख लेते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न को, जिसका इंग्लिश में अर्थ होता है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है। तो ये टोटल कितने क्वेश्चंस होते हैं, 6 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और प्रत्येक जो प्रश्न का आंसर यानी नंबर होता है वो 6 नंबर का होता है, ठीक है। तो 6 का 36 नंबर आपको इकोनॉमिक्स के लघु उत्तरीय प्रश्न में देखने को मिल जाएगा। 19 नंबर क्वेश्चन है कि उपयोगिता के संख्यात्मक तथा क्रमवाचक मापों में भेद कीजिए। तो 3 + 30 3 नंबर दिया जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं कट गया है आधे वाला, तो बराबर आपका 6 नंबर हो जाएगा। यानी उपयोगिता की संख्यात्मक तथा क्रमवाचक मापों में भेद करना है, यानी इसमें अंतर बताना है बेसिकली, तो 3 3 नंबर दिए जाएंगे। 20 नंबर क्वेश्चन है स्थानापन्न वस्तु और पूरक वस्तु से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में भी बताना है आप लोगों को। बुक में या क्वेश्चन बैंक में इसका आंसर मिल जाएगा, जरूर तैयार कर लीजिएगा। 21 नंबर क्वेश्चन है परिवर्तनीय अनुपात के नियम से आप क्या समझते हैं, ठीक है, इसके बारे में बताना है। इसके बारे में आप देख सकते हैं इसका आंसर इंग्लिश वाले में, जो इंग्लिश मीडियम के हमारे स्टूडेंट हैं वो देख सकते हैं। 22 नंबर क्वेश्चन है स्थिर विनिमय दर की व्याख्या कीजिए, एक्सप्लेन फिक्स्ड एक्सचेंज रेट।
स्थिर विनिमय दर क्या होता है। और अगला क्वेश्चन है 23 नंबर, देखिए कि चालू खाता एवं पूंजी खाता से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में बताइए, 6 नंबर दे दिया जाएगा। और 24 नंबर है प्रत्याशित निवेश क्या है, ठीक है, what is the expected investment, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना है। तो इसका आंसर मैंने ऑलरेडी मॉडल पेपर जो हमारे स्टूडेंट देखते होंगे वीडियोज को, मॉडल पेपर के वीडियोज को, उसका मैंने आंसर उस वीडियोज में मैंने आंसर दिया हुआ है। आप सिंपल सा ये भी कर सकते हैं कि एक एक क्वेश्चन का आंसर आप क्या है यूट्यूब पर सर्च कीजिए बाई शिवम स्टडी, यानी ये सर्च कीजिए क्वेश्चंस को कि प्रत्याशित निवेश क्या है, बाई Shivam Study Knowledge लगाएंगे वो वीडियो मिल जाएगा जिसमें इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है। फर्स्ट नंबर पर पेज पर आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे ही आप लोग कर सकते हैं। यदि आप लोगों को ये पेपर चाहिए तो इंस्टाग्राम की आईडी नीचे दी हुई है, फॉलो कर लीजिएगा, और व्हाट्सअप की आईडी दी हुई है, टेलीग्राम पर मैं सभी पर अपलोड करता हूँ, तो जो भी मन करे वो फॉलो कर लीजिए, ठीक है। और कुछ पूछना चाहते हैं पर्सनल आप लोग हमसे, ठीक है, बोर्ड से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप इंस्टाग्राम की आईडी दी हुई है, वहाँ पर आकर बाकायदा पूछ सकते हैं। तो टोटल जो 6 क्वेश्चन था मैंने आंसर बता दिया आपको, आंसर नहीं टोटल मैंने क्वेश्चंस को बताया है। यदि आप लोग चाहते हैं कि इसका आंसर भी मैं लेकर आऊँ तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि वीडियो बनाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा आंसर के साथ में, ठीक है। देखिए अगला है विस्तृत उत्तरीय प्रश्न, यानी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन से टोटल 3 क्वेश्चन होते हैं, 10 नंबर का एक प्रश्न होता है। 25 नंबर क्वेश्चन है कि समसीमांत उपयोगिता नियम क्या है, उपभोक्ता संतुलन के समसीमांत नियम की व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो 4 नंबर इस प्रश्न के लिए दिया जाएगा, 6 नंबर इस प्रश्न के लिए, टोटल 10 नंबर हो जाएगा। अब इसमें भी देखिए अथवा लगा है, मान लीजिए कि ये नहीं आ रहा ऊपर वाला तो ये वाला कर लीजिएगा। समुत्पाद वक्र क्या है, समुत्पाद वक्रों का प्रयोग कर उत्पादक की संस्थिति प्रदर्शित कीजिए, ठीक है, इंग्लिश में भी लिखा है। 26 नंबर देखिए कि लागत से आप क्या समझते हैं, कुल लागत, औसत लागत एवं सीमांत लागत का चित्र द्वारा समझाइए। ये क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी वीडियोज में बता रखा है। जो हमारे 2024 के विद्यार्थी उन्होंने सभी पेपर को अच्छे से सॉल्व किया जाता था, ठीक है, सारे क्वेश्चन उनको आते थे जो मैंने पढ़ाया था और वो तैयार भी किए थे, उनका काफ़ी अच्छा स्कोर हुआ था, खासकर हर एक सब्जेक्ट में, इकोनॉमिक्स में नहीं, हर एक सब्जेक्ट में मैंने पूरी तैयारी कराई थी, ठीक है। तो देख सकते हैं। अथवा इसमें भी लिखा है साख सूजन से आप क्या समझते हैं, साख नियंत्रण के विभिन्न उपायों के बारे में बताइए, तो इसका बारे में बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आखिरी कि राष्ट्रीय आय एवं आर्थिक कल्याण के मध्य संबंध की विवेचना कीजिए, 10 नंबर का क्वेश्चन है। अथवा इसमें भी लिखा है व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र में क्या अंतर है, ये क्वेश्चन 100% मैंने बताया था और इस बार के पेपर में भी पूछा जाएगा, ठीक है, तो तैयार कर लीजिएगा। तो इस पेपर में स्टूडेंट मैंने जितने भी क्वेश्चंस बताए आप लोग बाकायदा सारे क्वेश्चंस आंसर को तैयार कर लेंगे तो आपका 30 से 40 नंबर इसी मॉडल पेपर के थ्रू कंफर्म हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो ये इकोनॉमिक्स का एक वायरल पेपर था, I hope कि पसंद आया होगा। पेपर चाहिए तो आप लोगों को इंस्टाग्राम पर मैसेज करना होगा इस वीडियो को देखने के बाद में। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट नए टॉपिक के साथ नया वीडियो लेकर। जय हिंद।